Hey guys, welcome back to another video, I hope you are doing great तो आज के इस टुटोरियल में मैं आप लोगों को स्क्रोलिंग टेक्स्ट बताऊंगा Adobe Premiere Pro पर किस तरह से आप अपनी वीडियो में क्रेडिट नेम एड़ कर सकते हैं इस स्क्रोलिंग टेक्स्ट बनाते हैं स्क्रोलिंग टेक्स्ट आज के इस वीडियो में दो तरह को होंगे एक इस तरह का हम लोग क्रेड करेंगे एंड एक इस तरह का क्रेड करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को तो सबसे पहले आप अपने Adobe Premiere Pro को ओपिन कर लें एंड तेक्स लेखर करके यहां पास क्लिक कर देना है यहां पर हमने को कोफी कर लिया होँ आप अपने को मैनवली लिख भी सकते हैं आपको इसके बाद आपको selection टूल क्लिक करना है और ग्रेफिक पर किलिकश करके आप एडिट पर यहांपista आ जाए गया इस पर click कर देना है यह इस तरह से scrolling टेक्स्ट बन चुका है credit name भी इसको कहा जाता है और सोलो करने के लिए इसको और stretch कर लें यह सोलो हो जाएगा and fast करने के लिए और कम करते duration को यह fast हो जाएगा तो चलिए देखते हैं दुसरे तरीके का scrolling text किस तरह से बनाते हैं कर लेंगे एंड कोपी कर लेंगे टेक्स्ट को यहां पास अब डारेक्ट लिक भी सकते हैं अपने टेक्स्ट को इस तरह से टेक्स लेयर को क्लिक करते हुए आप एफक्ट कंट्रॉल पर रहें एड इसको नीचे क्लिक करें और इसके साइज को थे छोटा कर लें इस तरह से अधिसको एनिमेशन देने के लिए इसको लॉलिंग देने के लिए आप त्वेक्स के नीचे वाले ट्रांसफॉपयम पर चॉपल एनिवेशन को आप आउर्ण करदे पीद्सके बाद इसको सेट करदे समया सारी कि इस तरह से लाएंगे इसको सीधा रखने के लिए शेफ्ट पीश का ओलिट कीश को गोल्ड रेंगे तो आप यह सीधा रहेगा इस तरह से चला कर देखलते हैं ये इस तरह का फास्ट है तो इसको आज के लिए बस इतना ही फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में I hope कि आप लोगोंने कुछ नया सिखा होगा आज के इस वीडियो से और अगर इसी तरह के बेसिक टोटोरियल सिखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक करें इस वीडियो को Thank you झाल